Hello everybody, मैं हूं Pratee और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। गाइस, आज एक बार फिर से हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि THIRDPARTY और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन है, क्या आगे होने वाला है, क्या हो चुका है, सिचुएशंस और कैसे आगे बढ़ेंगी, दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या हालात हैं। एक पूरा ट्रू इंसाइटफुल रीडिंग करने की कोशिश करेंगे। लास्ट टाइम गाइज हमने जो रीडिंग निकाली थी उस रीडिंग में हमने क्लियर कट फीलिंग्स चेक किए थे कि आपके जो पार्टनर हैं, मेजॉरिटी ऑफ पीपल के जो पार्टनर्स हैं वो इस रिलेशनशिप में कुछ खासे खुश नज़र नहीं आ रहे थे और, अ, इस रिलेशनशिप से बाहर निकलना चाहते थे, काफ़ी कुछ सोच रहे थे, आपके काफ़ी एनर्जीज निकल कर आए थे लास्ट रीडिंग में और हमने प्रॉमिस किया था कि इस रीडिंग को हम आगे बढ़ाएंगे और इसी का हम आगे देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अब आगे और क्या होने वाला है, आपके पार्टनर आगे क्या करने वाले हैं। एक्शन का हमारे पास कोई कार्ड निकल कर नहीं आया था। ओके, सो आज एक बार फिर से एक इंसाइटफुल रीडिंग करने की कोशिश करेंगे कि भाई आगे क्या होने वाला है, अभी फ़िलहाल करंट सिचुएशन क्या है, दोनों के बीच में क्या चल रहा है, थोड़ा एक इंसाइटफुल रीडिंग करने की कोशिश करेंगे। ऑलराइट, ओके सो गाइज, um, देखिए हमेशा की तरह एक टाइमलेस और कलेक्टिव, कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, सारे साइंस और सारे एलिमेंट्स के लिए होने वाली है। So please keep an open mind. Alright, universe please divinely guide कीजिए और, uh, बताइए कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और THIRDPARTY के बीच में क्या चल रहा है, करंट सिचुएशन क्या है। लास्ट टाइम हमने जो भी रीडिंग निकाली थी उसके आगे अब क्या हो रहा है, करंटली दोनों के बीच में क्या चल रहा है universe. Okay, so here we go. Alright, so यहाँ पर हमारे पास है princess of wands, Aries, Leo, Sag. Okay, okay, eight of cups. Alright, Cancer, Pisces, Scorpio. हाँ, एस ऑफ स्वॉर्ड्स गाइज, ये वाला कार्ड जो है ये हमारे पास लास्ट रीडिंग में भी निकल कर आया था, ace of swords. Okay universe please give me one more card. Guys देखिए कार्ड अपने आप टर्न हुआ है and will take this card, five of wands. Okay, ओके सो गाइज देखिए करंट सिचुएशन क्या चल रही है, ये हमारे पास अभी यहाँ पर फिलहाल के लिए कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं। थोड़ा इंसाइटफुल रीडिंग करने की कोशिश करेंगे गाइस। देखिए हमारे पास यहाँ पर निकल कर आया है Aries, Leo, Sag, Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius. यहाँ पर एरीज, लियो, सैज किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Take it how it resonates. Okay alright guys, irrespective of यहाँ पर क्या साइंस और एलिमेंट्स निकल कर आते हैं, अगर रीडिंग आपसे मैच करती है तो रीडिंग यहाँ पर आपकी हुई। ओके ऑलराइट, तो चलिए गाइज अब रीडिंग को हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर ज़रूरत पड़ने पर हम और क्लैरिफायर निकालेंगे, हम और कार्ड्स भी यहाँ पर लेंगे ज़रूरत पड़ने पर। ओके ऑलराइट गाइज, यहाँ पर देखिए हमारे पास जो last bottom of the deck जो कार्ड निकल कर आया है वो कार्ड है हमारे पास यहाँ पर four of wands. Okay, so यहाँ पर स्पेसिफिकली एरीज, लियो, सैज किसी के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज। आप देखिए जिस तरह ये रेजोनेट करता है। ओके ऑलराइट, सो um, यहाँ पर गाइस देखिए दोनों के बीच में जो सिचुएशन चल रही है, लास्ट टाइम हमने जो रीडिंग निकाली थी सिचुएशन कुछ ज़्यादा बेहतरीन तो यहाँ पर मुझे दिखाई नहीं देती है, लेकिन लास्ट टाइम जो हमने निकाला था कि यहाँ पर uh, uh, दोनों के बीच में बहुत कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी हमको दिखाई दे रही थी, कुछ लड़ाई झगड़े की हमको यहाँ पर फीलिंग भी मिली थी, कुछ क्लैरिटी यहाँ पर इनको मिलने वाली थी जो क्लैरिटी अभी तक इनको मिली नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखिए गाइस फाइव ऑफ वॉन्ड्स ये जो होता है कार्ड, ये एक लड़ाई झगड़े का कार्ड होता है। ना सिर्फ दिल और दिमाग का लड़ाई हो रहा है यहाँ पर, बल्कि यहाँ पर बाहरी लोगों का भी काफ़ी इन्फ्लुएंस है इन दोनों के बीच में। यहाँ पर देखिए गाइस एक कोई इंसान है दोनों में से जो कि थोड़ा इमेच्योर है और ये दूसरे को यहाँ पर छोड़ के जाने का यहाँ पर पूरा पूरा एक माइंडसेट जो है इन्होंने बना लिया है। हालांकि ये THIRDPARTY जो है ये चाहते नहीं है दिल में। देखिए एट ऑफ कप्स का कार्ड है, ये बहुत ही दिल पे पत्थर रख कर जाएंगे अगर इनको जाना भी है तो। यहाँ पर THIRDPARTY जो है काफ़ी दुखी दिखाई दे रहे हैं, मुझे ऐसे लगता है कि इनको काफ़ी दुख है, जाना नहीं चाहते हैं, लेकिन फिर भी आ, इनको ऐसा लगता है कि चीज़ें इनके लिए यहाँ पर कुछ ठीक नहीं है, यहाँ पर जैसा इन्होंने सोचा उस तरह से इनके लिए यहाँ पर सर्कमस्टांसेस नहीं है, वो प्यार नहीं है यहाँ पर, वो इमोशंस नहीं है, बॉन्डिंग नहीं है यहाँ पर। ना चाहते हुए भी इस रिलेशन में इन्होंने काफ़ी कुछ यहाँ पर एफर्ट्स डाले हैं और काफ़ी कुछ इन्होंने कोशिशें की हैं कि ये रिलेशनशिप यहाँ पर ठीक हो जाए, लेकिन ये रिलेशनशिप यहाँ पर ठीक नहीं हुआ। हालांकि ये आपके पार्टनर को बहुत प्यार करते हैं, ये जो भी THIRDPARTY हैं ये ट्रूली ऑनेस्टली आपको बहुत, आपके पार्टनर को बहुत प्यार करते हैं। और यहाँ पर बहुत छोटा सा सेट ऑफ पीपल ऐसे भी हैं जो कि आपके जो पार्टनर हैं, I am sorry to से शायद आपके लिए थोड़ा डिसहार्टनिंग हो, लेकिन ये जो आपके पार्टनर हैं ये चाहे अनचाहे इनकी केयर करते हैं THIRDPARTY की और इनको बहुत पैम्पर भी करके रखते हैं, लाइक अ चाइल्ड, एक छोटे बच्चे को जिस तरह पैम्पर करते हैं उस तरह से ये जो है THIRDPARTY को यहाँ पर पैम्पर करके रखते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत छोटे से सेट ऑफ पीपल के लिए ये बात मैं कह रही हूँ कि THIRDPARTY के लिए आपके जो पार्टनर हैं इनका जो, इनके जो भी केयर है, प्यार है, उसको THIRDPARTY जो है यहाँ पर इग्नोर करते हैं, फॉर ग्रांटेड लेते हैं। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ पीपल के लिए यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपको, THIRDPARTY जो है बहुत ही इमेच्योर एनर्जी में है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए गाइज, ये जो मेंटल क्लैरिटी थी जो मैं लास्ट टाइम बात करी थी, हमारी रीडिंग में निकल कर भी आया था कि इनको कुछ क्लैरिटी मिलने वाली है, कुछ तो है इन दोनों के बीच में जो सच है जो सामने आने वाला है, वो सच यहाँ पर जो है अभी सामने इनके आया नहीं है। कुछ लोग जो हैं वो थोड़ा ये तो जान पा रहे हैं आपके पार्टनर कि कुछ तो यहाँ पर मैनिपुलेट किया जा रहा है इनको, और कुछ यहाँ पर ऐसा है जो इनसे छुपाया जा रहा है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कुछ और हैं लेकिन इनके सामने किसी और तरीके से पेश की जाती हैं। इनको इस तरह का आभास पूरा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर इनको कंप्लीट क्लैरिटी नहीं है जो कि इनको मिलने वाली है। कुछ लोगों के केस में गाइज यहाँ पर आप ऑलरेडी आपके जो पार्टनर हैं वो किसी से मैरिड हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में यहाँ पर फ़िलहाल प्रॉब्लम है। और कुछ लोगों के केस में गाइज आपके जो पार्टनर हैं वो THIRDPARTY से इनकी या तो इंगेजमेंट हो गई है या तो फिर इनकी आ, ये बहुत ज़्यादा उनसे जिंगल मिंगल हो रहे हैं, अभी इनका रिलेशन आगे बढ़ा नहीं है, लेकिन शादी की कगार तक जाने के लिए ये दोनों जो है वो सोच रहे हैं। हालांकि दोनों के बीच में यहाँ पर कॉन्फ्लिक्टेड एनर्जी तो मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। चलिए एक हमारा जो ट्रेडिशनल टैरो है उससे और कुछ जानने की कोशिश करते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड कीजिए और बताइए कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर और THIRDPARTY के बीच में और क्या चल रहा है यूनिवर्स, और क्या होने वाला है आगे, आ, क्या सिचुएशन है, क्या सर्कमस्टांसेस हैं, दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हैं। और ये जो एस ऑफ स्वॉर्ड्स निकल कर आया है, मेंटल क्लैरिटी जो है, इसको मुझे क्लैरिफाई कर दीजिए। इस कार्ड को क्लैरिफाई करेंगे गाइस। ये कार्ड हमारे पास लास्ट रीडिंग में भी निकल कर आया था। ऐसा क्या है जो इनको पता चलने वाला है? और दोनों के बीच में इतने डिसएग्रीमेंट्स हैं, एक उत्तर है एक दक्षिण है, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर इस रीडिंग में देखने को मिलते हैं। तो क्या ऐसा है यूनिवर्स यहाँ पर एस ऑफ स्वॉर्ड्स को हमको क्लैरिफाई करना है। ओ माय गॉड, ये देखिए गाइस, यहाँ पर एस ऑफ स्वॉर्ड्स को क्लैरिफाई करता है लवर्स इन रिवर्स। यहाँ पर गाइज एक बात तो यहाँ पर क्लियर समझ में आती है with this lovers in reverse कि यहाँ पर ये मेंटल क्लैरिटी आपके पार्टनर को मिलने वाली है कि इस रिलेशनशिप में इंटीमेसी हो सकती है, फिजिकल इंटीमेसी यहाँ पर कम्प्लीटली हो सकती है, लेकिन यहाँ पर एक प्यार, एक एक जो बांध के रखने वाले इमोशंस होते हैं एक रिलेशनशिप में, एक जो बॉन्डिंग होती है रिलेशनशिप में, वो यहाँ पर मिसिंग है। तो यहाँ पर प्यार नहीं है, यहाँ पर लस्ट वाला मुझे थोड़ा हिसाब किताब नज़र आ रहा है। ऐसा नहीं लगता है कि दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा ऐसा खिंचाव है। ग्रेविटी जो एक रिलेशनशिप में होती है वो ग्रेविटी यहाँ पर मुझे मिसिंग दिखती है। एक कमिटमेंट यहाँ पर नहीं है। आपके पार्टनर को क्लियरली फील होता होगा कि THIRDPARTY उनके साथ तो है लेकिन उनके साथ में कोई कमिटमेंट नहीं है, इस रिलेशनशिप में कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई फ़न नहीं है। यहाँ पर चीज़ें जिस तरह से प्रोजेक्ट की जाती हैं उस तरह से होती नहीं हैं चीज़ें। तो यहाँ पर इनको एक झूठ, एक दिखावे का जो एहसास है वो आपके पार्टनर को यहाँ पर मुझे होता हुआ दिखाई दे रहा है। ओके, चलिए, सो यूनिवर्स प्लीज़ कुछ और इन्फॉर्मेशन दे दीजिए और ऐसा क्या है जो हमको जानना ज़रूरी है। और अगर लास्ट रीडिंग में जैसे निकल के आया था कि uh, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर जो हैं वो उनको काफ़ी मिस कर रहे हैं, तो अभी क्या सिचुएशन है, क्या मेरे व्यूअर्स के पार्टनर उनको अभी मिस कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के बारे में, उनके जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं, प्लीज़ डिवाइनली गाइड कीजिए यूनिवर्स। ओके, निकल नहीं पा रहे हैं सिचुएशन से, चाहते हैं बाहर निकल के आना लेकिन समझ नहीं पा रहे हैं। ये देखिए, इनको लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो रहा है आपके और इनके बीच में, चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। इनको लग रहा है कि सब कुछ एंड हो रहा है, सब कुछ ख़त्म हो रहा है, इस तरह की इनको फीलिंग्स आ रहे हैं, घबराहट हो रही है, इनको बेचैनी हो रही है, दिल में बहुत ही रेस्टलेस फील कर रहे हैं। ओके, ये देखिए गाइज, यहाँ पर ये देखिए, इनको ऐसा लग रहा है कि बस खुशियाँ जो हैं इनकी ख़त्म हो रही हैं। इनको ऐसा फील हो रहा है कि जो खुशियों का जो सवेरा है वो जो है बिल्कुल यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, इस तरह की फीलिंग्स इनको यहाँ पर आ रहे हैं। आपको लेके और देख लेते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ कुछ कार्ड्स और दे दीजिए। ओके, ओ माय गॉड, ये देखिए गाइज, इनको तो ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल आपके और इनके बीच में अभी कोई प्यार वाली कोई गुंजाइश ही नहीं बची है, कुछ हो ही नहीं पा रहा है। इस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर आपके पार्टनर के आपके लिए आ रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा दुखी दिखाई देते हैं यहाँ पर गाइज। ऐसे लगता है कि इनको इनको ऐसे लग रहा है कि दुनिया बस ख़त्म हो रही है, चाह रहे हैं बाहर निकलना लेकिन बाहर नहीं निकल के आ पा रहे हैं। एक बहुत ही प्यार भरा जो एहसास जो इन्होंने कभी आपके साथ या आपके लिए फील किया होगा, उस एहसास के मरने का इनको एहसास फील हो रहा है। उनका, इनको ऐसा लग रहा है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं, प्यार ख़त्म हो रहा है, एक जो फीलिंग्स आपके लिए इनकी थी वो ख़त्म हो रही हैं। इनको साथ में ऐसा भी लग रहा है कि जो प्यार आप इनसे करते हैं वो आपकी तरफ से इनके लिए जो प्यार था वो प्यार ख़त्म हो रहा है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने पार्टनर के साथ यहाँ पर बेबीज़ के भी सपने देखे होंगे या फिर आप दोनों ने मिलकर अपने बच्चों के नाम तक रख लिए होंगे। तो यहाँ पर इनको गाइस एक कंप्लीट फीलिंग मिलती है यहाँ पर कि इनको अपने सपने जो हैं वो टूटते हुए नज़र आ रहे हैं। इनको ऐसे लग रहा है कि दुनिया बस ख़त्म हो रही है आपके बिना, इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, यहाँ पर अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला महसूस कर रहे हैं। और guys for few of you यहाँ पर मैं बता देती हूँ कि आपके पार्टनर शायद अकेले में होते होंगे तो ये रोते भी होंगे आपके लिए, या आप दोनों ने जो पल साथ में बिताए हैं उन पलों को याद करके आपके पार्टनर जो है वो कई बार रोते भी होंगे अकेले में। इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर इस रीडिंग में गाइज देखने को मिलते हैं। तो चलिए और कुछ कार्ड्स ले लेते हैं यूनिवर्स, और क्या एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो आप हमें देना चाहते हैं, प्लीज़ डिवाइनली गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स और क्या एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो आप हमें देना चाहते हैं THIRDPARTY और मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के बीच में और क्या चल रहा है, क्या होने वाला है। आ, कुछ और इंफॉर्मेशन जो आप देना चाहते हैं यूनिवर्स, प्लीज़ डिवाइनली गाइड कीजिए। ये देखिए guys, this is the card of departure. ये रिलेशनशिप जो है ये रिलेशनशिप ज़्यादा चलने वाला नहीं है। Again the energy of sword, again हमारे पास यहाँ पे एयर एनर्जी निकल के आया है, यहाँ पे स्वॉर्ड का एनर्जी निकल के आया है गाइस वंस अगेन। तो यहाँ पर this is the card of departure, ये एक रिलेशनशिप से एग्जिट करने का कार्ड होता है गाइस। तो यहाँ पर देखिए अभी बहुत सारे लोगों के केस में गाइस, मेजॉरिटी ऑफ पीपल, मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है वो बहुत ज़्यादा दिनों तक ये THIRDPARTY में रहने वाले नहीं हैं, THIRDPARTY से ये निकलने वाले हैं। इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। और ये रीडिंग हमने गाइज जो पिछली रीडिंग निकाली थी उसकी कंटिन्यूएशन में निकाली है। और यहाँ पर देखिए ये कंप्लीट फुल ऑन एक्शन का कार्ड निकल कर हमारे पास आया है। इस रिलेशनशिप से um, आपके पर्सन बहुत जल्दी मूव ऑन कर जाएँगे गाइज, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर निकल कर आए हैं। और अगर ये एनर्जी आपके पार्टनर की नहीं भी है तो ये THIRDPARTY कुछ लोगों के केस में THIRDPARTY जो है वो इस रिलेशनशिप से बहुत जल्दी मूव ऑन कर जाएँगे, इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। ये सुपर ऑन एक्शन का कार्ड निकल कर हमारे पास आया है गाइज। एंड ये कार्ड एक बड़े चेंज को भी दिखाता है किसी भी रिलेशनशिप या फिर लव रीडिंग में अगर ये कार्ड निकल कर आता है तो एक बहुत बड़े चेंज को दिखाता है। और कई बार कार्ड के सराउंडिंग्स से हम ये पता लगा सकते हैं कि ये कार्ड हमारे लिए पॉजिटिव फ्रेम ऑफ एस्पेक्ट में आया है या नेगेटिव फ्रेम में आया है। तो यहाँ पर देखिए गाइज, अगर आप पूरे सराउंडिंग कार्ड्स को देखते हैं तो यहाँ पर एक क्लियर मैसेज हमको मिलता है कि ये जो कार्ड है ये एक बड़े चेंज को बताता है और वो भी अनएक्सपेक्टेड बड़े चेंज को दिखाता है। यहाँ पर जो है ये रिलेशनशिप से क्विट करने वाले हैं और इस रिलेशनशिप से बहुत जल्दी निकल जाएंगे बाहर। So universe please divinely guide कीजिए और बताइए कि ये इस रिलेशनशिप से कब तक बाहर आ जाएंगे, कब तक ये बाहर आ सकते हैं इस रिलेशनशिप से। एक टाइम फ्रेम दे दीजिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर THIRDPARTY से कब तक बाहर आ सकते हैं। Okay, so nine is the number guys. Already आपके पार्टनर जो है एक डिटैचमेंट की फीलिंग में है, ऑलरेडी वो एक अलोननेस की फीलिंग में है, उनको बिल्कुल भी अपनापन महसूस नहीं हो रहा है। आ, बिल्कुल भी एक आ, जिसको कहते हैं ना एक आ, साथ में रहकर भी किसी के एक अकेलापन की जो फीलिंग होती है, उस तरह की फीलिंग्स यहाँ पर आपके पार्टनर की मुझे समझ में आ रही है। सो गाइज यहाँ पर देखिए एक नाइन नंबर हमारे पास निकल कर आया है और ये नाइन डेज़ भी हो सकते हैं, नाइन वीक्स भी हो सकते हैं, नाइन मंथ्स भी हो सकते हैं। इसके आगे मैं नहीं कहूँगी गाइज, लेकिन यहाँ पर नाइन मंथ्स मैक्सिमम हमारे पास टाइम निकल कर आया है। Nine is a month of September also, यहाँ पर सितंबर का महीना भी हो सकता है, नौ तारीख भी हो सकती है किसी आ, महीने की। So take it how it resonates guys. लेकिन यहाँ पर नाइन नंबर हमारे पास निकल कर आया है, तो यहाँ पर नाइन नंबर बहुत सारे लोगों के साथ में ये रिलेट कर सकता है। आ, ये नौ घंटे भी हो सकते हैं। और गाइज यहाँ पर कई लोगों के लिए तो मुझे यहाँ पर ऐसा भी फील मिलता है विद दिस रीडिंग कि आपके पार्टनर अगर आपकी उनसे बात नहीं हो रही थी, THIRDPARTY में है, कुछ भी प्रॉब्लम चल रही थी, तो यहाँ पर मुझे इनका कोई आपके लिए मैसेज आता हुआ दिखाई देता है। मुझे ऐसा फील होता है कि ये बहुत जल्दी आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, आपको मैसेज करेंगे, आपके पास वापस आना चाहते हैं। इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर इस रीडिंग में देखने को मिलते हैं। सो गाइज एक बार यहाँ पर आपके लिए कुछ गाइडेंस निकालते हैं, देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस पूरी रीडिंग में आपके लिए अगर हमको कुछ गाइडेंस लेना है तो वो गाइडेंस आपको यूनिवर्स क्या दे, देना चाहेंगे आज। अगर इस रीडिंग में इतना सब कुछ निकल कर आया है, आपके पार्टनर आपके बारे में सोच रहे हैं, आपके पास आना चाहते हैं, एक डिटैचमेंट की फीलिंग में है THIRDPARTY के साथ में, तो आ, आपको क्या करना चाहिए, आपके लिए क्या गाइडेंस निकल कर आता है, ये भी एक बार चेक करेंगे। फिलहाल के लिए बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास जो निकल कर आया है वो है two of wands. So guys यहाँ पर देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स का जो कार्ड है ये क्लियर कट इंडिकेशन है कि यहाँ पर आपके जो पार्टनर हैं इनके पास दो चॉइसेस हैं, लेकिन uh, <clears throat> एक जो है चॉइस इनको ये छोड़ना नहीं चाहते हैं।
और इस इनको इन्होंने अच्छे कस के पकड़ रखा है एंड I am sure कि ये आप ही हैं जिनको इन्होंने ऐसे कस के पकड़ रखा है। इनके पास दो लोग हैं, दो चॉइस हैं लवर्स की, लेकिन ये जो हैं आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं, आपके पास वापस आना चाहते हैं, कम बैक करना चाहते हैं, आपके साथ जो सपने देखे हैं उनको ये पूरा करना चाहते हैं। And with this two of wands एक और बात यहाँ पर क्लियर कट समझ में आती है गाइस कि um, ये जो पर्सन है ये आ, इन्होंने आपके साथ आपके साथ दुनिया देखने का इन्होंने सपना देखा है, आपके साथ दुनिया बसाने का इन्होंने सपना देखा है। इस तरह के फीलिंग्स इस रीडिंग में मिलते हैं। प्लस यहाँ पर कुछ लोगों के लिए बता देना चाहती हूँ गाइस, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कि ऑलरेडी मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं और कुछ लोगों के जो पार्टनर हैं ये शायद कहीं पानी के पास रहते हैं। इस तरह के फीलिंग्स यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। आप में से कुछ लोग जो हैं आ, आ, कोई हिली एरिया में रहते हैं, इस तरह के फीलिंग्स भी यहाँ पर इस रीडिंग में मिलते हैं। ओके, ऑलराइट, सो चलिए गाइज आज एक बार देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आ, आपके लिए यूनिवर्स क्या guidance देना चाहते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स डिवाइनली गाइड करें और बताएं कि मेरे जो व्यूअर्स हैं जो इस वक्त ये रीडिंग देख रहे हैं उनके लिए अगर कुछ guidance है आज के लिए तो उनके लिए क्या guidance होगा यूनिवर्स आपकी साइड से मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए क्या guidance है, प्लीज़ डिवाइनली गाइड कीजिए यूनिवर्स। सिर्फ एक ही कार्ड निकालेंगे गाइस guidance के लिए। Alright, mirror, treat your body like the palace it is. Oh my God, so this is so beautiful message guys for you. बहुत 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 ही खूबसूरत मैसेज ये आपके लिए निकल कर आया है। और ये मुझे लगता है गाइस यहाँ पर क्योंकि आपके पार्टनर THIRDPARTY में हैं और आप बहुत दुखी हैं, आप कुछ सोच नहीं पा रहे हैं क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, शायद इमोशनली आप में से कई लोग बहुत ड्रेन डाउन हो चुके हैं, इसीलिए ये मैसेज निकल कर आया है। और ये मैसेज जो है एक क्लियर कट मैसेज है उन लोगों के लिए जो अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रख रहे हैं गाइस। यहाँ पर देखिए यूनिवर्स जो है आपसे क्लियर यहाँ पर कहना चाहते हैं कि आप जो है सेल्फ कॉन्शियस जो है फील कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपको खुद को थोड़ा चेंज करने की ज़रूरत है, आपको अपने आप से प्यार करने की ज़रूरत है। यहाँ पर कई लोग ऐसे भी मुझे लग रहे हैं जो अपने आप को बहुत इग्नोर कर रहे हैं गाइस। आप में से कुछ लोग यहाँ पर मुझे इल होते हुए भी दिखते हैं। ये भी हो सकता है कुछ लोगों के केस में कि आपने एक्सट्रीम अपने आप में यहाँ पर प्रेशर लिया है और जिसकी वजह से आप एंग्जाइटी में चले गए हैं या डिप्रेशन में, या रात को आप सोते नहीं होंगे, रेस्टलेस होंगे। आप में से कई लोग जो है थोड़े मोटे भी हो गए हैं, जो एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, अपने शरीर पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर आपके लिए क्लियर कट मैसेज देना चाहते हैं आपको यूनिवर्स कि आप जो है आपको एक्सट्रीम एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है।
और आप जो भी अनहेल्दी बिहेवियर कर रहे हैं अपनी बॉडी के साथ, यहाँ पर आपको वो सब स्टॉप करने की ज़रूरत है। एक माइंडसेट जो है आपको अपना एक क्लियर रखने की ज़रूरत है, जहाँ पर कि आपको खुद का ख्याल रखना है, सेल्फ लव करना है, आपको खुद से प्यार करना है, खुद के बारे में सोचना है। जो भी आप करना पसंद करते हैं वो आ, अपना स्किल सेट डेवलप करिए, खुद से प्यार करिए, खुद का ख्याल रखिए गाइस, ओके। और किसी के प्यार में इतना मत डूब जाइए कि आप खुद को ही खोने लगे, ओके। सो पहले खुद से प्यार करना सीखिए, यहाँ पर आपके लिए क्लियर कट मैसेज निकल कर आता है, ओके। सो गाइस फिलहाल के लिए यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी ब्यूटीफुल कलरफुल रीडिंग। अगर रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye and take good care of yourself.